हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में बात करेंगे, पहले एनालिसिस कर लेते हैं Waaree Renewable Technologies में, और आज और भी बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं, एक दो वीडियोस और सब्सिक्वेंटली लोड, लोड करेंगे इस चैनल पे अपलोड करेंगे, तो डेफिनेटली आप देख सकते हैं। पर आ-, इस पर्टिकुलर वीडियो में सिर्फ और सिर्फ Waaree Renewable Technologies के बारे में बात करने जा रहे हैं। अब बेसिकली इस शेयर पे हम लोग डेली ही वीडियो पे एनालिसिस ला देते हैं, क्योंकि इस शेयर में बहुत लोगों का पैसा फंसा हुआ है, बहुत लोगों ने अपर लेवल पे बाइंग की है, पच्चीस सौ में, अट्ठाईस सौ में, तीन हज़ार रुपये में भी बाइंग की है, और उसके बाद से वहाँ से ये शेयर ऑलरेडी 35, 36, 38% के आसपास करेक्टेड है, जिसके कारण ये शेयर का एनालिसिस मुझे लगता है कि मेरी, अ, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर मान लीजिए इस शेयर के बारे में हम एक बार बात कर चुके हैं तो इसके बेसिस पे अगर हम और भी एनालिसिस जो भी मार्केट में अवेलेबल है वो हम दे सके। तो आज इस शेयर में फिर से एक बार लो, अ, लोअर सर्किट को टच करते हुए ये शेयर थोड़ा सा बाउंस बैक किया। यहाँ पे ये ऑलमोस्ट 905 रुपीज़ पे आ गया था और वहाँ से 902 रुपीज़ पे, और फिर वहाँ से ये शेयर ने रिकवरी दिखाई है ऑलमोस्ट 3% के आसपास। तो बेसिकली इस शेयर के बारे में हम लोग आज फिर से एनालाइज करने जा रहे हैं, बेसिकली क्या है इस शेयर में। तो सबसे पहले ये शेयर आज भी 1.8% के आसपास डाउन है। आज बहुत ज़्यादा न्यूज़ इस शेयर में निकल के नहीं आ रहा है, हालांकि बहुत ज़्यादा लास्ट डील्स भी नहीं थे। अगर इस शेयर का कंप्लीट ईयर का ग्राफ देखें और वहां से इस शेयर को करेक्टेड देखें, अगेन हम लोग टेक्निकल लेवल पे इसी वीडियो में थोड़ा सा Technical Analysis भी करेंगे, इसके चार्ट का एनालिसिस करेंगे कि ये चार्ट अपने कौन से, ये जो प्राइस है वो अपने कौन से डेली मूविंग एवरेज के पास ट्रेड कर रहा है। तो आप बने रहिएगा, विद इन 2 से 3 मिनट के अंदर हम डेफिनेटली आपको बताएंगे कि ये जो प्राइस है 1922 ये कौन से डेली मूविंग एवरेज डीएमए के आसपास ट्रेड कर रहा है, क्योंकि उससे क्या होगा ना कि आने वाले टाइम में ये जो डीएमए है, let's say अगर यहाँ से ये ब्रेकआउट दिखाता है तो भी आपको समझ में आ जाएगा, और यहाँ से अगर ये नीचे जाता है तो इसका सपोर्ट क्या है, इसका इस पर्टिकुलर शेयर का Support and Resistance के बारे में अभी हम लोग 2 मिनट के अंदर बात करेंगे। एंड इसमें आप बिल्कुल भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। बात ये सही है, ये शेयर बहुत ज़्यादा करेक्टेड हो गया है और करेक्टेड होता ही चला जा रहा है, तो एक तो वरी होता ही है, बनता ही है इन्वेस्टर्स में। तो 1922 रुपीज़ का पर शेयर का प्राइस है, और ये शेयर अपने, अपने, अ, अ, पीक से, अपने ऑल टाइम हाई से ये शेयर, अ, ऑलमोस्ट 35%, 38% के आसपास करेक्टेड दिखा रहा है। ठीक है, तो थोड़ा सा अगर हम लोग इसमें देखें कि ये शेयर अपने ऑल टाइम हाई से 35-36% के आसपास करेक्टेड है, और इस शेयर में सबसे बड़ी बात है कि रिन्यूएबल सेक्टर का शेयर है, और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में एक बार जब बजट अनाउंस हो जाएगा तो इस शेयर में एक अच्छा उछाल आपको देखने को मिल सकता है। हालांकि ये इस शेयर का क्वार्टरली रिजल्ट भी आएगा, तो जब क्यू वन का रिजल्ट आ जाएगा वहां से भी आपको इस शेयर में बहुत अच्छी, अ, रिकवरी देखने को मिल सकती है, या इस शेयर में एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, अपसाइड डाउनसाइड बोथ भी। Let's say अगर आपने बहुत हाई प्राइस में ऑलरेडी बाई कर लिया है, जैसा कमेंट सेक्शन में बहुत लोगों का कमेंट आया है कि ऑलरेडी उन्होंने 2500, 2800 पर बाई किया है, तो एक ब्रेकआउट दिखाने दीजिए इस शेयर को, एक अच्छा डिप आने दीजिए। अगर मान लीजिए ये शेयर टूटता भी है तो थोड़ा और टूट जाने दीजिए, उसके बाद ही आप इसमें बाई कीजिएगा। फिलहाल अभी जो प्राइस है वो 1922 रुपीज़ का चल रहा है और Q1 का रिजल्ट आने वाला है 2024 2025 के बीच का। और अगर एक बार और इस शेयर में बात करें तो 500 करोड़ की सेलिंग इस शेयर में आज भी हो चुकी है। 500 करोड़ की सेलिंग आज इस शेयर में हुई है। तो आप अगर हायर प्राइस में ऑलरेडी खरीद चुके हैं तो ट्रैप में मत फंसिए, ये लॉस आपका नहीं है जब तक आप बुक नहीं करते हैं। आपके पोर्टफोलियो में लॉस ज़रूर दिखेगा, आपका पोर्टफोलियो डाउन ज़रूर होगा, पर जब तक आप बुक नहीं करते हैं ये लॉस आपका नहीं है। अगेन ये बाई सेल होल्ड का रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है। ये शेयर का जो भी एनालिसिस, जो भी डेटा है वो आपके साथ शेयर कर रहे हैं। Let's say इस शेयर में आपको कब तक अपने डिसीजन को बनाना है और वो डिसीजन कौन से फैक्टर्स पे ड्रिवन होना चाहिए, वो दो फैक्टर होना चाहिए। पहला फैक्टर बजट, पहला फैक्टर है बजट, और बजट आने के बाद आप इस शेयर में देखेंगे कि एक अच्छा चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। और दूसरा फैक्टर है Q1 का रिजल्ट। तो इस शेयर में ये दोनों इवेंट आएगा और इस दोनों इवेंट के बाद ही इस शेयर में एक अच्छा डिसीजन माना जा सकता है। अगर आप डिसीजन लेना चाहते हैं तो बाई या सेल का, वो आपके ऊपर है, कंप्लीट आप अपने एनालिसिस के बाद रखिएगा। ये जो डेटा है वो हम आप तक लाके पहुंचा दिए। अब इस शेयर में बात कर लेते हैं वॉल्यूम के बारे में। तो इस शेयर में आज भी आ, करीब दो लाख के आसपास का वॉल्यूम था और आ, अगर आप देखेंगे टुडे वॉल्यूम तो ये टू लाख के आसपास का वॉल्यूम है सिर्फ आज का। और वहीं पे आप देखेंगे वीकली वॉल्यूम तो वो बरकरार है टू लाख के आसपास का। तो इसमें लिक्विडिटी का प्रॉब्लम नहीं है इस शेयर में। टू लाख के आसपास का वीकली वॉल्यूम है, मंथली एवरेज वॉल्यूम है तीन लाख के आसपास का। कल का वॉल्यूम टू लाख था और आज का भी वॉल्यूम टू लाख के आसपास है, ठीक है। तो ये आपको डिलीवरी डेटा जो है वो एक दिन बिफोर का मिलता है। यहाँ पे डिलीवरी डेटा हमेशा हंड्रेड परसेंट शो करता है, पर I am not sure कि ये कैसा है। आप B N S B S C के डेटा इन्फॉर्मेशन पे जाके जान सकते हैं, या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे तो हम आपके लिए वो इन्फॉर्मेशन भी देते हैं। सेकेंड थिंग है कि लार्ज डील, इस कंप्लीट शेयर में लार्ज डील जो है वो आज नहीं आया है, ठीक है। लार्ज डील जो लास्ट लार्ज डील था वो आपको सेकेंड ऑफ जुलाई को देखने को मिलेगा। फर्स्ट ऑफ जुलाई को ऑलमोस्ट चालीस करोड़ का लास्ट डील था, फर्स्ट ऑफ जुलाई को चालीस करोड़ का लास्ट डील था और आज सेकेंड ऑफ जुलाई को एक करोड़ का लास्ट डील था जो कि तीन बजे के आसपास एग्जीक्यूट हुआ था। आज कोई भी लास्ट डील नहीं है इस शेयर में। सेकेंड और सबसे इंपॉर्टेंट चीज पे हम लोग आ रहे हैं, एक Technical Analysis हम लोग को समझ में आना चाहिए कि अगर मान लीजिए हम लोग किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करते हैं तो वो शेयर एक अपने टाइम पे कहाँ मूव कर रहा है। तो ये आप इस शेयर का जो सपोर्ट देखेंगे ना, वो यहाँ पे आपको दिख रहा है समवेयर अराउंड Fourteen thousand forty four rupees में, सेवनटीन हंड्रेड फोर्टी फोर रुपीज़ में, sorry, so seventeen hundred forty four rupees में इसका सपोर्ट है। जो लास्ट प्रीवियस लो है, प्रीवियस लार्जेस्ट लो जो है वो सेवनटीन हंड्रेड फोर्टी फोर रुपीज़ में है, और हाई जो यहाँ पे आप देख रहे होंगे थ्री थाउजेंड, थ्री थाउजेंड के आसपास, थ्री थाउजेंड सिक्सटी के आसपास ये हाई है। इसके अलावा जो प्रीवियस हाई था बनाया था, जो मैक्सिमम हाई था वो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे बनाया था, और वहाँ से लेकर ये शेयर अभी करेक्ट हो रहा है नाइनटीन हंड्रेड, एटीन हंड्रेड फिफ्टी फाइव पे, अभी रिसेंटली सिक्सटी फाइव पे ये इसने रिसेंटली, अ, करेक्ट हुआ है। तो आप दो रेंज यहाँ पे देख पा रहे हैं। पहला रेंज तो ये है बिगर पिक्चर के लिए, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं तो ये रेंज आपको देखना चाहिए। ये जो आपको थ्री थाउजेंड सिक्सटी रुपीज़ पे दिख रहा है और यहाँ पे आपको सेवनटीन हंड्रेड फोर्टी फोर रुपीज़ पे दिख रहा है। ये जो दो रेंज है ना, ये इस रेजिस्टेंस को टूटने पर आपका अगेन आपने तो बाइंग किया होगा तो मैक्स टू मैक्स यहीं पे बाई किया होगा, ठीक है, थ्री थाउजेंड के अगर आसपास अगर आप बायर हैं तो, और अगर नहीं तो ये जो लो है यहाँ पे इसे टूट जाने दीजिए। इन दोनों में से किसी भी एक लो को टूटेगा, हम इसको मैक्सिमम नहीं भी बोल रहे हैं तो आप टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड के भी हाई को अगर ये टूट तोड़ता है तो आपको एक अच्छा मूवमेंट दिख सकता है, पर अपसाइड वेज में। पर अभी ये सिर्फ कंसोलिडेटेड रेंज में चल रहा है ये शेयर, तो इसको कंसोलिडेटेड रेंज में ही चलने दीजिए। अगर आपको बाइंग करनी है, नया डिप खरीदना है, अगेन ये रिकमेंडेशन नहीं है, पर फिर भी इसके प्रीवियस लो से थोड़ा और टूटने दीजिए, ताकि इस पर्टिकुलर शेयर में बहुत ज़्यादा वॉल्टिलिटी और ये शेयर बहुत ज़्यादा भागा है। तो अगेन अगर आपको बाइंग करनी है, एवरेज आउट करना है, तो एक बहुत बड़ा करेक्शन आने दीजिए, उसके बाद ही कोई डिसीजन लीजिएगा। कोई बात नहीं, ये बाय एंड सेल रिकमेंडेशन नहीं है, बस एक सजेशन था। अगर मान लीजिए आपने कमेंट सेक्शन में पूछा है तो ये सजेशन सिर्फ आपके लिए है। अगेन ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए। अगर आपको लगता है कि किसी भी शेयर के ऊपर एनालिसिस चाहिए, किसी भी, अ, ईटीएफ के ऊपर एनालिसिस चाहिए आपको, तो आप बेधड़क कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। जिस भी शेयर का नाम आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे उस शेयर के बारे में हम एनालिसिस लाने की कोशिश करेंगे, अगर वो फंडामेंटली साउंड शेयर होगा तो। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए stay tune, take care, thank you so much guys, बने रहिए हमारे साथ।